हेलो फ्रेंड्स, मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूं सीएसएस के इस वीडियो सीरीज में। आज के इस ट्यूटोरियल में आप जानेंगे लिस्ट स्टाइल के बारे में। लिस्ट स्टाइल क्या होता है, लिस्ट स्टाइल का क्या यूज होता है, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, आपके सामने में यहाँ पर लिस्ट स्टाइल का चार प्रॉपर्टी दिया हुआ है। पहला यहाँ पर दिया हुआ लिस्ट स्टाइल इमेज। इमेज क्या होता है कि आपके सामने में यहाँ पे बुलेट फॉर्म में जो इमेज दिख रहा है, इसी को हम लोग लिस्ट स्टाइल इमेज बोलते हैं। आपके सामने में यहाँ पर और भी एग्जाम्पल दिया हुआ है लिस्ट स्टाइल इमेज का। इसे हम लोग यूज करेंगे अपने एचटीएमएल के फाइल में। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है लिस्ट स्टाइल पोजीशन। पोजीशन दो तरह का होता है, पहला आपको दिख रहा है इनसाइड और दूसरा दिख रहा है आउटसाइड। दो तरह का पोजीशन के बारे में हम लोग जानेंगे। तीसरा दिया हुआ है यहाँ पर लिस्ट स्टाइल टाइप। टाइप में हम लोग यूएल टैग में कुछ टाइप यूज करेंगे। पहला आपको दिख रहा है सर्कल दिया हुआ है, दूसरा स्क्वायर है, डिस्क है जो कि बाय डिफॉल्ट रहता है, और एक नन है। नन हम लोग कब यूज करते हैं, जब हमें नहीं लगाना होता है तो हम लोग वहां पे नन लिख देते हैं। नेक्स्ट होता है लिस्ट स्टाइल ओएल टैग, जो कि आपका ऑर्डर लिस्ट में कौन-कौन सा यूज होगा। पहला है आपका upper alpha, lower alpha, upper Roman, lower Roman, decimal और लास्ट आपका क्या है, नन है। डेसिमल आपका बाय डिफॉल्ट रहता है, नन आपको जब नहीं लगाना है तो आप नन रख सकते हैं। और लास्ट में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जो कि लिखा हुआ है यहाँ पर लिस्ट स्टाइल। तो लिस्ट स्टाइल हम लोग कब यूज करते हैं, जब इन तीनों प्रॉपर्टी को मुझे एक लाइन में लिखना होता है तब हम लोग शॉर्ट हैंड यूज करते हैं लिस्ट स्टाइल का। तो आइए इन सभी चीजों को हम लोग जानेंगे प्रैक्टिकली। तो मैं आ जाता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे। टेक्स्ट एडिटर पे आने के बाद यहाँ पर अभी दिख रहा है कि यहाँ पे हम यूएल टैग और ओएल टैग का नाम लिख के रखे हैं और यहाँ पर कुछ लिस्ट भी बना के रखे हैं। जो भी हम लोग यहाँ पर नाम लिखेंगे ये सारा अभी हम लोग यूएल टैग में लिस्ट के अंदर लिखेंगे और जो हम यहाँ पे सेलेक्टर सेलेक्ट कराएंगे वो यूएल टैग को कराएंगे, कभी भी लिस्ट को नहीं कराना है। तो सबसे पहले मुझे सेव करना होगा। सेव करने के लिए फाइल पे जाएंगे, फाइल पे जाने के बाद सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम नाम डाल देते हैं list style dot H T M. Save करने के बाद यहाँ पे देखिए कि हाईलाइट हो चुका है और इसे रन करके देखेंगे। रन करने के लिए हम जाएंगे व्यू में, व्यू पे जाने के बाद व्यू करंट फाइल इन और यहाँ से डायरेक्टली क्रोम पर लॉन्च करेंगे। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि मेरा यहाँ पर क्या हो चुका है, लिस्ट बन के आ चुका है और यहाँ पे फर्स्ट वाले में डॉट ऐसे ही डायरेक्टली दिया हुआ है और नीचे में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, वन दिया हुआ है। तो इसको हम लोग सही कर लेते हैं। तो मैं आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे। टेक्स्ट एडिटर पे यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे हम कुछ नहीं लिखे तो यहाँ पे लिख देते हैं और ऊपर में भी यहाँ पे लिख देते हैं।
सेव करते हैं। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि अभी यहाँ पे क्या हो चुका है, सही हो चुका है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर यूएल टैग को सिलेक्ट कराएंगे। तो मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और यहाँ पे यूएल टैग को सिलेक्ट कराएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे यूएल, करली ब्रेसेस को ओपन करेंगे और करली ब्रेसेस बंद करेंगे। इसी के अंदर में हम लोग लिस्ट स्टाइल का प्रॉपर्टी लगाएंगे। तो यहाँ पे लिख देते हैं लिस्ट। लिस्ट लिखने के बाद हाइपन देना है और यहाँ पे लिखना है स्टाइल। स्टाइल लिखने के बाद फिर से हाइपन देना है और यहाँ पे लिखेंगे टाइप। सबसे पहले हम लोग टाइप जानेंगे। यहाँ पे हम कॉलन देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं सर्कल। यूएल टैग है, याद रखना है अनऑर्डर लिस्ट। उसके बाद सेमी कॉलन देंगे, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर में आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो इससे फायदा क्या होगा कि आप यहाँ पे देखिए जहाँ पे अभी डिस्क शो कर रहा था जो कि बाय डिफॉल्ट होता है, यहाँ पे अभी क्या हो चुका है, सर्कल शो होने लगा है। मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और जहाँ पे सर्कल लिखे हैं यहाँ पे स्क्वायर लिख देते हैं। स्क्वायर लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि अभी क्या हो चुका है, यहाँ पे स्क्वायर शो हो रहा है। तो इस प्रकार से आप सर्कल रखना है तो सर्कल रख सकते हैं, स्क्वायर रखना है तो स्क्वायर रख सकते हैं। नेक्स्ट होता है डिस्क, जो कि बाय डिफॉल्ट आपका रहता है। इसको भी हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे। अभी यहाँ पे हम लिखते हैं डिस्क। डिस्क लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि आपका गोल गोल सर्कल बन के आ चुका है डॉट में, तो इसी को हम लोग डिस्क बोलते हैं। तो ये रखना है तो आप रख सकते हैं, ये बाय डिफॉल्ट आपका रहता है, आप नहीं भी लगाएंगे तो भी आपका यहाँ पर शो करेगा। एक होता है लास्ट नन, जो कि आपका ऑर्डर लिस्ट में भी शो होता है। यहाँ पे हम नन लिखते हैं। नन से होगा क्या, जब आपको नहीं लगाना है तो आप यहाँ पे नन लिख सकते हैं। सेव करेंगे, अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या हो चुका है, गायब हो चुका है। तो इस प्रकार से आप नन यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग यूज करेंगे ऑर्डर लिस्ट में। तो मैं आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और यहाँ पे नन को हटा के यहाँ पे लिख देते हैं डिस्क। सेव किए और इसी को सेलेक्ट करके कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पे नीचे पेस्ट करते हैं और यूएल को कर देते हैं ओएल। ओएल हो चुका है ऑर्डर लिस्ट। और यहाँ पे डिस्क के जगह हम लिखेंगे अभी सबसे पहला अपर अल्फा। अपर अल्फा लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है क्या हो चुका है, जहाँ पे अभी 1 2 3 4 शो हो रहा था वहाँ पे अभी कैपिटल में आपका ए बी सी डी शो हो रहा है। तो इस प्रकार से आप अपर अल्फा का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है लोअर अल्फा। तो मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और अपर के जगह लिख देते हैं लोअर।
लोअर लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो अभी यहाँ पे क्या हो चुका है, स्मॉल में आपका यहाँ पर अल्फाबेट शो हो रहा है जो कि ए बी सी डी है। तो इस प्रकार से आप लोअर अल्फा का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है अपर रोमन। अपर रोमन काम कैसे करता है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे अपर रोमन, जहाँ पे लोअर अल्फा लिखा हुआ है इसको हटा देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं अपर रोमन। अपर रोमन लिख चुके हैं, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो अपर रोमन में क्या होगा कि कैपिटल में आपका रोमन आएगा वन टू थ्री फोर। तो इस प्रकार से आप अपर रोमन का यूज कर सकते हैं। एक होता है लोअर रोमन, यहाँ पे हम अपर की जगह लोअर लिख देते हैं। सेव करते हैं। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आते हैं और रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि लोअर रोमन आपका आ चुका है। एक होता है आपका बाय डिफॉल्ट डेसिमल, उसको भी हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पे हम लिख देते हैं डेसिमल, सबको हटा देते हैं और यहाँ पे लिखते हैं डेसिमल। डेसिमल लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपका वन टू थ्री फोर जो आपका पहले आ रहा था बाय डिफॉल्ट वो आपका आ चुका है, जो कि बाय डिफॉल्ट होता है। डेसिमल आपको याद रखना है, बाय डिफॉल्ट होता है। एक हम लोग यूज किए नन, वो भी यहाँ पे हम लोग यूज कर सकते हैं। यदि हमको कोई यहाँ पर नहीं चाहिए बुलेट तो यहाँ पे हम लिख देंगे नन। नन लिख दिए, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो नन में क्या होगा, आपका गायब हो जाएगा। तो आपको समझ में आया कैसे हम लोग यहाँ पर लिस्ट स्टाइल टाइप का यूज करेंगे। यदि आपको ऑर्डर लिस्ट है तो आप ऑर्डर लिस्ट में किस प्रकार से यूज कर सकते हैं और अनऑर्डर लिस्ट में किस प्रकार से यूज कर सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे नेक्स्ट इसके पोजीशन के बारे में। पोजीशन कौन-कौन सा होता है, मैंने आपको पहले ही बताया कि दो तरह का पोजीशन होता है। पहला होता है आपका इनसाइड और दूसरा होता है आपका आउटसाइड, जो कि बाय डिफॉल्ट होता है। तो मैं आता हूं अपने टेक्स्ट एडिटर पे और सबसे पहले यहाँ पे हम यूएल टैग में बुलेट तो लगा हुआ है, यहाँ पे हम लगा लेते हैं बॉर्डर। बॉर्डर लगाने के बाद यहाँ पे दे देते हैं टू पिक्सल, स्टाइल में दे देते हैं सॉलिड और कलर में दे देते हैं रेड। सेमी कॉलन देंगे, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पे बॉर्डर लग चुका है और अभी यहाँ पे हम पोजीशन लगाते हैं। मैं आता हूँ फिर से अपने टेक्स्ट एडिटर पे और यहाँ पे इंटर करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं list style, list hyphen style position. लिखने के बाद सेमी कॉलन देंगे और यहाँ पे लिख देंगे आउटसाइड। आउटसाइड लिख दिए, सेमी कॉलन दिए, सेव किए। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो आउटसाइड में भी कुछ नहीं हुआ क्योंकि ये आउटसाइड ही है। मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और यहाँ पे लिख देते हैं इनसाइड।
सेव किए, सेव करने के बाद अपने ब्राउज़र पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो इनसाइड से क्या हुआ कि थोड़ा सा आपका आगे आ गया है। इनसाइड लगाएं तो यहाँ पे आगे आ चुका है। मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे। टेक्स्ट एडिटर पे आने के बाद यहाँ पे इनसाइड के जगह हम इसको हटा करके यहाँ पे लिख देते हैं आउटसाइड। आउटसाइड लिखने के बाद आउटसाइड लिखने के बाद सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि पीछे की तरफ आ चुका है। आपको यदि आगे करके रखना है तो आप आगे करके रख सकते हैं, पीछे करके रखना है तो पीछे रख सकते हैं। मैं फिर से आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे और यहाँ पे नन लगा के रखे हैं, इसको कर देते हैं डेसिमल। डेसिमल लिख दिए और यहाँ पे हम लगाते हैं list style position, list hyphen style position. उसके बाद सेमी कॉलन देंगे और यहाँ पे लिखेंगे इनसाइड। इनसाइड लिखने के बाद सेमी कॉलन दिए, सेव किए। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे और जैसे यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे आपको दिखेगा कि यहाँ पे थोड़ा आगे आ चुका है। तो इस प्रकार से आप पोजीशन का यूज कर सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट जानेंगे कैसे हम लोग बुलेट के जगह यहाँ पे हम इमेज का यूज कर सकते हैं, इमेज कैसे लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको इंटरनेट से डाउनलोड करना होगा। तो मैं आता हूँ अपने ब्राउजर पे और यहाँ पे एक वेबसाइट को हम लोग ओपन करेंगे जिसका नाम है W W dot icon finder dot com. तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं। तो आपके सामने में यहाँ पर आइकॉन फाइंडर का वेबसाइट खुल के आ चुका है। यहाँ पे आपको सर्च करना है जिस भी टाइप का आपको आइकन चाहिए। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं राइट एरो। तो यहाँ पे देखिए अलग-अलग प्रकार का यहाँ पे आ चुका है। आपको फ्री वाला यूज करना है तो यहाँ से आपको फ्री सेलेक्ट करना है। फ्री आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने में यहाँ पर फ्री वाला आ जाएगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है बहुत सारा है, जो भी आपको पसंद है आप इसमें से ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम ये एरो यूज करना चाहते हैं तो इस एरो पे क्लिक करेंगे। इस एरो पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे इसका साइज दिखेगा। तो जो सबसे छोटा साइज है वो ले लेते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है 48 पिक्सल है, 48 पिक्सल वाले पे क्लिक किए और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डाउनलोड इन पीएनजी। आपको पीएनजी में ही करना है, पीएनजी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो यहाँ से हम पीएनजी पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा क्या हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि मेरा यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। तो इसको अभी हम लोग लगाएंगे कैसे, तो लगाने के लिए मैं अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आऊँगा। तो मैं आ जाता हूँ अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में।
यहाँ पर आपको दिख रहा है मेरा डाउनलोड होके आ चुका है। इसको हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी से कॉपी करते हैं और डेस्कटॉप पे इमेज नाम का फोल्डर है, यहाँ पे हम इसको पेस्ट करेंगे ताकि मैं वहाँ पे लगा सकूँ। तो एच टी एम एल वाले फोल्डर में यहाँ पे इमेज वाला फोल्डर है और इसमें हम यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पे हम डाल चुके हैं, इसका नाम चेंज कर लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं राइट एरो, लिख दिए राइट एरो। अब उसके बाद मैं आता हूँ अपने टेक्स्ट एडिटर पे। टेक्स्ट एडिटर पे आने के बाद यहाँ पे मुझे लगाना है, तो यहाँ पे हम इंटर करते हैं और इसको पहले नन कर देते हैं टाइप को। यहाँ पे डिस्क के जगह नन लिख देते हैं और नीचे यहाँ पे हम लगाएंगे list style image, list style hyphen देंगे, इमेज लिखेंगे। इमेज लिखने के बाद आपको कॉलन देना है और यहाँ पर लिखना है U R L. U R L का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। उसके बाद ओपन ब्रैकेट देंगे और यहाँ पे इमेज नाम का फोल्डर में है तो इमेज लिखेंगे, स्लैश देंगे और उस फाइल का नाम क्या था, राइट एरो। राइट लिखेंगे, हाइपन देंगे, एरो लिख देंगे। उसके बाद डॉट पी एन जी था उसका टाइप, तो पी एन जी लिख देंगे। उसके बाद ब्रैकेट बंद करेंगे, सेमी कॉलन देंगे, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउजर पे आएंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि यहाँ पे मेरा बुलेट लग चुका है। तो इस प्रकार से आप बुलेट को डाउनलोड करके लगा सकते हैं। अभी यहाँ पे क्या है कि बहुत बड़ा बुलेट है, आपको साइज कम डाउनलोड करना है। कौन से वेबसाइट से करना है मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर आपको दिख रहा है आइकॉन फाइंडर डॉट कॉम, यहाँ से आपको बुलेट को डाउनलोड करना है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अलग-अलग प्रकार का बुलेट है, जो भी आपको इसमें से करना है वो आप कर सकते हैं। जो भी साइज चाहिए वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है 64 पिक्सल है, 128 पिक्सल है, अलग-अलग प्रकार का यहाँ पे पिक्सल दिया हुआ है, जिसमें से आपको जो सही लगे वो आप कर सकते हैं। यदि आपको शॉर्ट हैंड यूज करना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, शॉर्ट हैंड यूज करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है लिस्ट स्टाइल, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं लिस्ट स्टाइल। लिखने के बाद आपको कॉलन देना है। कॉलन देने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको पूछेगा टाइप, तो यहाँ पे हम टाइप में लिख देंगे नन। नन लिखने के बाद स्पेस देना है। उसके बाद पूछता है पोजीशन, तो पोजीशन में आपको जो भी पोजीशन रखना है आप रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम रख देते हैं आउटसाइड। आउटसाइड रखने के बाद उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है यूआरएल, तो इसी जो यूआरएल को यहाँ पे हम कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ से यहाँ तक पूरा सिलेक्ट कर लेते हैं और कॉपी करेंगे, यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं।
उसके बाद सेमी कॉलन देंगे। सेमी कॉलन देने के बाद यहाँ से हम इस दोनों को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से डिलीट कर देते हैं। सेलेक्ट किए, डिलीट कर दिए, सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपने ब्राउज़र पे आएंगे और रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कि पहले की तरह दिख रहा है, मतलब यहाँ पे शॉर्ट हैंड काम कर रहा है। तो इस प्रकार से आप शॉर्ट हैंड का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे फिर से ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिस्ट स्टाइल यूज किए हैं, टाइप में नन रखे हैं, उसके बाद पोजीशन यहाँ पे आउटसाइड डाले हैं, उसके बाद यूआरएल डाल दिए यहाँ पे जो भी मेरा इमेज था। तो इस प्रकार से आप यूज कर सकते हैं। तो आप लोगों ने इस वीडियो में सीखा कैसे हम लोग लिस्ट स्टाइल का यूज करेंगे, कैसे इंटरनेट से कोई भी बुलेट को डाउनलोड करके हम लोग लगा सकते हैं, साइज कैसे सेट करेंगे, पोजीशन कैसे सेट करेंगे, टाइप कैसे यूज होता है। तो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो थैंक यू।